वंश रिद्धिमा करने वाली है फिर एक बार शादी। दोनों वापस निभाएंगे शादी की सारी रस्में। वंश ने अपनी रिद्धिमा को शादी के लिए रोमांटिक वे में प्रपोज भी किया, लेकिन ये सब वंश जानबूझकर कर रहा है। वो चाहता है कि रिद्धिमा वंश के अतीत तक ना पहुंचे, उसका माइंड डाइवर्ट हो। पर रिद्धिमा इतनी आसानी से पीछे कैसे हट सकती है? उसे जानना है कि उसके माता-पिता का एक्सीडेंट हुआ कैसे था। कबीर ने हमेशा की तरह आग में घी डालने का काम किया है, रिद्धिमा को ये बताकर कि इस एम्बेसडर कार को जांच के लिए फॉरेंसिक लैब ले जाया जा सकता है, जिससे सब पता चल जाएगा। रिद्धिमा ने वही किया। रिद्धिमा सुबह होते ही कार की चाबी लेकर निकल चुकी है, पर अफसोस उस कार के ब्रेक फेल्स है। जी हाँ, वंश जैसे ही देखता है कि रिद्धिमा नहीं है, वो उसी कार की तरफ जाता है, लेकिन तब तक रिद्धिमा कार लेकर निकल चुकी होती है। कबीर भी वहां आ जाता है। वंश और रिद्धिमा दोनों एक दूसरे से बातें छुपा रहे हैं। इस मोड़ पर उनका रिश्ता आ पहुंचा है। रिद्धिमा इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी बातें छुपा रही है और वंश उसी अतीत का राज रिद्धिमा से छुपा रहा है। अब आने वाले एपिसोड में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि वंश कैसे बचाएगा अपनी रिद्धिमा को। क्या कबीर भी इसमें वंश का साथ देगा? जानना होगा बेहद ही खास। काफी ट्विस्ट एंड टर्न्स भी आएंगे। तो व्यूअर्स, आपकी कितनी एक्साइटमेंट है इस आने वाले ट्रैक को लेकर, हमें कमेंट्स कर जरूर बताइएगा। और टेलीविजन की इसी तरह की तमाम खबरों के लिए FIFAFOOZ TV को सब्सक्राइब जरूर करें। बने रहिए हमारे साथ।